पिता जी के दियान पे आपनी लोगों ने एक आरूप लगा उसमें जाएक समी की घठेश रही है क्या कहेंगे इस नहीं आरूप मैंने नहीं आरूप तो खुद पिता जी नहीं लगा दिया था मुनिस तारीकों ने जहर दिया गया सिहत से वो अचानक से खाना खाने के बाद दिमार हो गया उनको महसूस हो गया उन्होंने लिखित में दिया मानी नाया लोगों और वही हुआ कि चब्विस तारीकों तबियत इतनी बिगड़ गई आउट ऑफ कंट्रोल कि मूर्शित अवस्ता में जब भोश होके गिर गये त अगर ठीक भी हो जाता है तो भी बारा गंता चौविस घंटा और तालिस घंटा अब्जर्वेशन में रखा जाता है चार बज़े भोर में 26 तारीक को आई सियू में और पांच बज़े शाम में बांदा की तरही बैरिक में जेल में कहीं सोचा है किसी ने ऐसा हो सकता है कु मेरी उन से वारता हुई लगबख चार बज़े उनकी इंतकाल होने से तीन घंटा पहले या दो घंटा पहले आपका फून जो सब वाईरल है सब जान रहा देखी रहे हैं सब लोग और उसके बाद उनको बेहोश होकर गिर गए वो और हाट फेल हो गया उनका ये इन लोगो है कैसी रही हमारे बड़े भाई हैं जेल में बंध है अड्मिंस्ट्रेटिव पावर है डियम को नहीं आने दिया गया स्टेट चाता ला सकता था नहीं इतफाक था कि मानिए उच्चितम में आले सुपरीम कोड़ बनती वरना निश्य दूप से यहां होते हो से मुझे यकी के लिए पिता सब कुछ होता है आप खुछ सोचो आप भी किसी के पुत्र होगे अब हम दोनों भाईयों के बीच की बात है मैं आप से तो कता ही नहीं बताओंगा बस इतना कह रहा हूं कि बहुत मजबूत हैं बहुत ठीक हैं और रोजा रख रहे हैं नमाज पढ़ रहे है कुरान शरीफ पॉर्ण के तिलावत करके बख्ष रहे हैं उनके लिए दूआ कर रहे हैं एक पुत्र अपने पिता के लिए कुछ कर नहीं सकता है और हम दोनों भाई उनकी सेवा नहीं कर पाए जीवन भर भी सेवा करते तो भी उनके लिए कुछ नहीं कर पाते और अब तो हमारे पास बस यही मौका है कि जो रास्ता वो गरीब, मजलूम, बेसहरा, यतीमों को, कुछले लोगों को सताय जाने के लिए वो जो लड़ाई लड़ते थे, उनका आशू पोचते थे, उनकी मदद करते थे, अब वो रास्ता हमें हमारे लिए छोड़ गए हैं, हम उसी तरह गरीबों को लाम बंद करके, एक जूट करके, उनकी मदद करेंगे, उनके लिए खड़े रहेंगे, यही आशा और यही का, कतर, दुबई, मौरेशिय, सिंगापोर, साउथ अफरीका, अमेरिका, इंगलेंड, इतनी जगाओं से तो लोग कॉल कर रहे हैं, और कई जगाओं, दुबई से तो कतर से तो लोग आ गए, आके मिटी दे रहे हैं, और वो कर रहे हैं, और वो तो एक अलग बात है, जो गरीब जनता है, पूरे साथ आठ जनपतों में, बहुत जादा दुखी है, बहुत लोग तीन-तीन दिन, चार-चार दिन तक तो खाना नहीं बना, लोग दही खाके रहे हैं, और हर वर्ग में ये हाल है, हर वर्ग में, और उस दिन का जो जनाजा था, उस ही काविदायक जी जनाजे ने उस मीडिया के जो प्रोपोगेंडा था, माफिया और गुंदा कहने का, वो उसका भी जनाजा उसी दिन मिकाल दिया, मेरे पिता कोई कुछ कहा करे, जबान है उसमे हड़ी तो होती नहीं, कोई कुछ कहा करे, मेरे पिता रहमा थे, गरीबों, मजलूमों, बेसा करना चाहती है, कि मुक्तार अंसारी के आप दो पुत्र थे और उनकी जो पत्नी है, आपकी माताजी, उन्होंने शायद दर्शन नहीं किया, उनके लिए क्या कर रहा है, वो क्या हाजिक हूई, मेरी वकील से बात हुई थी, आई कोट लाबाद की गुपाल चतरवेदी थी, मेरी वालदा के माताजी के वकील है, उन्होंने बताए कि हम जुडिशन हमेडी लिये हैं, उमीद है कि जल्दिन साफ में उमीद तो हमें रखने हैं, उमीद रखने हैं, तमाम लोग दर्शन कर रहा है, आप दी चाहेंगे कि मा, जो है वो, अब जख्मों घुमत खुरे दि लेकिन आप मानियें, लोग जो पिता जी के साथ रहें हैं, विधान सभा में, मलसी लोग, बिधायक लोग, बहुत लोगों ने बहुत प्यार दिया है, हिम्मत दिया, साहस दिया है, और सबने कहा है कि बटा तुम अकेले नहीं हो, और तुमारे पिता के अथिया हुई है, और हम इस लड़ाई में तुम्हारे साथ है कानूनी रूप से हम अपनी लड़ाई को जारी रखें उमर भाई आखरी सवाल जब से वापस सुप्रिम कोट के आरडर पह लाए गया तो सुप्रिम कोट ने कहा था कि उनकी मेडिकल अडिक्वेट फसल्टी इसका ध्यान रखा जाए और जब बांदा कि जेल लाय गया था तो बांदा की क्यारी में, जेल की क्यारियों में कोई फूल नहीं बचा था, ये बात किसी को पता नहीं, मैं आज खोल रहा हूं इस रास को, कोई फूल नहीं बचाता वहां के कैदियों ने, जब वो अंदर घुसे हैं जेल के, तो सारे बंदियों ने, उ करीब लू कि से उराजस्तान से मोटरसाइकल से लोग आरहे ग्रॉद लोग होगे और कुछ भी हमby में मौशन में आदमी कर सकता है मुम्किन है कि ना घाना खा रहा है मैं मंता हू है